नवस्कार दोस्तों सोची एगर पानी के अंदर पूरा का पूरा सहर बसा दिया जाए उसमें लोगों के रहने के लिए लगजरी फ्लैट्स हों भूमने और सौपिन करने के लिए मौल्स हों, फोटल हों बिजिनेस करने के लिए दबतर हो और ट्रांस्पोर्ट के सारे साधन भी सूरज की पूरी रौस्णी भी मिलती हो और आक्सीजन की कोई कमी भी ना हो और खाने पीने के लिए बिडामिंस और मिन्रल से भरपूल भोजन शब को मुहया कराया जाए और वो भी धर्ती से बिना कोई मदद लिये हुए लेकिन जब आपको धर्ती घुमने आना हो तो बस कुछ मिंटो की आत्रा कर आप ऐसे आ जाएं जैसे किसी पास के सहर से आ रहे हैं तो कैसी होगी लाइफ? हम बात कर रहे हैं Future Underwater City Concept के बारे में Underwater सहर याने की पानी के अंदर बसे सहरों की जलक देखी होगे लेकिन जल्दी ये हकीकत का रूप ले सकता है जापान की एक Multinational Contraction और आर्किटेक्चर कंपणी ने ऐसा ही कॉंसेप्ट सामने रखा है जहां पूई तरह पानी के अंदर बसे सहर में हजारों लोगों के रहने के लिए घर, घुमने के लिए मॉल, होटल, मार्केट और साड़ी सुधाएं उतलब दो धर्ती पर 71 फीज़दी हिंस्वा पानी का है समंदर ठोस सतह को चारों और से घेरे हुए हैं बीच बीच में महाद्वीब बसे हुए हैं रेकिन अपस इंसान समंदर के गहरे के हिस्से में भी जाकर बसने की योजना पर काम कर रहा है जापान और दुनिया बर में कई बड़ी अत्यादुनिक कर्टरक्शन प्रजेक्ट बना चुकी जापान की बहुराष्ट्रिया और्किटिक्चर कंपनी श्रीमजु कॉर्परेशन की मात्वा कांची योजना है अंडर वाटर सिती बसाने की यह अपनी तरह का दुनिया का ऐसा पहला सहर बन सकता है जो पूरी तरह पानी के अंदर होगा और लोग पानी के लोगों की तरह नॉर्मल लाइफ जी सकेंगे आए जानते हैं कैसी होगी अंडर वाटर सिती की जिंदगी यह अंडर वाटर सहर ओसियन स्पाइरल चोड़ाई में फुटबाल के चार मैदान के साइज की बराबर होगा और समुंदर के सतर के नीचे दो मील अंदर तक बसा होगा यहां लोगों के रहने के लिए घर, विजनेस की जगर, फोटल, मॉल, मार्केट, ट्रांस्पोर्ट के साधन सब कुछ धर्ती की तरह होंगे बलकि उससे भी ज्यादा लक्जीरियस होगे इसका पारिया और मजबूत और हर खत्रे से सिर्फ बना होगा और अंदर रह रहे या घूम रहे लोग समंदर के अंदर की जिन्दगी को आसानी से देख सकेंगे कमपनी ने इस प्रोजेक्ट का ब्लूप्रिंट और प्लान की तस्वीरे भी सेयर की है इसे देखकर आप आभास कर सकते हैं कि पानी के अंदर जो लोग रहेंगे उनकी लाइस कैसी होगी दोस्तों इस फ्यूचर सिटी कॉंसेट्ट के बारे में जानकर आपको कैसा लगा अपनी राय कमेंड बॉक्स में जरूर बताएं मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में